अक्सर हमने ये वर्ड there सुना होगा और आप इसको सुनने के बाद में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये देयर तो कभी कभी वहां का मतलब देता है, कुछ सेंटेंसेस में तो देयर का कोई मीनिंग ही नहीं होता, और एक और देयर होता है T H E I R, इसका क्या मतलब होता है। जी हाँ स्टूडेंट, मैं हूं अजय सिंह और आज के इस वीडियो लेसन में आपको बताने वाला हूं देयर के सारे यूजेस डिटेल में। साथ में T H E I R there जो होता है और T H E R E their जो होता है, इनके बीच में क्या डिफरेंस है, सारी चीजें आज के इस वीडियो में डिटेल्ड बता रहा हूं। चलिए सेशन को शुरू करते हैं students, let's start the video. Students यहाँ बोर्ड पर आप लोग देखिए, सबसे पहले मैं आपको देयर पूरा डिटेल में बता रहा हूं, लास्ट में आपको बताऊंगा मैं T H E I R there क्या होता है। तो आप लोग ये तीन चीजों के बेसिस पर इसको लर्न करेंगे हम। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे there as a pronoun, ठीक है, एज अ प्रोनाउन हम इसे कैसे यूज करते हैं। दूसरा हम देयर पढ़ेंगे there as an adverb. As an adverb मतलब एक एडवर्ब के तौर पर देयर को कैसे यूज करना है। और तीसरा पढ़ेंगे there as an interjection. ये तीन बेसिस पर हम लोग आज इसको स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम प्रोनाउन के तौर पर इसको कैसे स्टडी करते हैं वो देखते हैं। अक्सर आप लोगों ने बहुत सारे सेंटेंसेस सुने होंगे जिनमें सब्जेक्ट जहां नहीं होता वहां पर हम लोग देयर लगा देते हैं, या फिर सब्जेक्ट क्लियर नहीं होता। जैसे आपने कहा कक्षा में पचास स्टूडेंट है, आपने एक सेंटेंस कहा कक्षा में पचास स्टूडेंट्स हैं, राइट। तो कक्षा में पचास स्टूडेंट्स है, ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है, इस सेंटेंस को जब हम इंग्लिश में करते हैं तो हम करते हैं there are fifty students in the class. Now you can see students, यहां पर कोई सब्जेक्ट नहीं था इसलिए हम लोगों ने देयर लगा दिया। तो there are fifty students in the class, यहां पर ये जो देयर आ रहा है ये आपका प्रोनाउन के रूप में यूज हो रहा है, एक इंडेफिनिट प्रोनाउन जिसे आप लोग कह सकते हो, अनिश्चित सर्वनाम, एक ऐसा सर्वनाम, एक ऐसा प्रोनाउन जिस जो कि वहां पर यूज होता है जहां पर कोई सब्जेक्ट विजिबल नहीं हो। तो मैं आज आपको देयर के सारे यूजेस बता रहा हूं। यहां पर सबसे पहले प्रोनाउन में मैं आपको कुछ सेंटेंसेस बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। जैसे आपने कहा मेरे घर में पांच सदस्य हैं, तो आप इंग्लिश में कहेंगे there are five members in my family, right. मेरे घर के सामने एक मंदिर है, there is a temple in front of my house. मेरे घर के बगल में एक मस्जिद है या मेरे घर के बगल में एक चर्च है, तो आप इंग्लिश में कहेंगे there is a church beside my house, right. तो कुछ इस तरीके से आप लोग इसको यूज करेंगे। और भी आप काफी सारे सेंटेंसेस जो बना सकते हैं। जैसे आपने कहा आज क्लास में दो स्टूडेंट्स एब्सेंट हैं, तो आप कहेंगे there are two students absent in the class. और you can say अगर आप टू स्टूडेंट्स को स्पेसिफाई कर रहे हैं तो आप इस सेंटेंस को कुछ इस तरीके से भी कह सकते हैं कि two students are absent in the class. आपको इसमें फिर देयर का यूज करने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन अगर आप कहें कि कक्षा में दो स्टूडेंट्स एब्सेंट है। इस तरीके से अगर आप बोलेंगे तो ऐसी सिचुएशन में कहा जाएगा there are two students absent in the class. तो दोनों बेसिस पर दोनों सेंटेंसेस आपके सही है, जो आपको उचित लगता है आप उसे बना सकते हैं। Now students इसके और भी हम यूजेस देखते हैं। जैसे मैंने कहा इस रूम में पचास कुर्सियां हैं, so there are fifty chairs in this room. Khandwa शहर में पंद्रह कॉलेजेस हैं, there are fifteen colleges in Khandwa city. Indore शहर में बहुत सारे कॉलेजेस हैं, बहुत सारे मतलब हो जाता है मेनी, तो आप इंग्लिश में कहेंगे there are many colleges in Indore city. तो in this way you can speak all these uses of there. अब क्वेश्चन उठता है कि सर there के साथ लगाना क्या है? देयर के साथ हमें इज लगाना है कि आर लगाना है, देयर के साथ हमें वॉज लगाना है कि वर लगाना है, देयर के साथ हमें हैज लगाना है कि हैव लगाना है। तो स्टूडेंट्स ये डिपेंड करेगा कि आप किसके बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपने कहा कि खंडवा शहर में एक कॉलेज है तो आप एक कॉलेज की बात कर कर रहे हैं, इसलिए देयर के साथ आप इज लगेगा। अब आप इंग्लिश में कहेंगे there is a college in Khandwa. अब आप देयर के साथ में इज लगाएंगे, क्यों? क्योंकि आप एक कॉलेज की बात कर रहे हैं इसलिए। लेकिन अगर आपने कहा कि खंडवा में पंद्रह कॉलेजेस हैं तो अब आप देयर के साथ में आर लगाएंगे, आप कहेंगे there are fifteen colleges in Khandwa. इसका मतलब यह हुआ कि देयर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके साथ इज भी लग जाता है और आर भी लग जाता है, राइट right? तो कुछ इस तरीके से देयर का हम लोग प्रोनाउन में यूज करते हैं। इसका पास्ट में वॉज और वर लग जाता है, आपको अच्छे से पता है, no need to explain, और फ्यूचर में आपको पता ही है। आ, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि अगर प्रेजेंट में इज लगा है तो पास्ट में वॉज और फ्यूचर में विल भी लगता है। ऐसे ही हैज और हैव को भी हम लोग यूज करेंगे। अगर एक की बात करेंगे तो हैज और ज्यादा की बात करेंगे तो have. Now मैं अब आपको देयर का यूज बता रहा हूं एज एन एडवर्ब। अब एज एन एडवर्ब इसका मतलब जो होता है स्टूडेंट्स वो होता है वहां, ठीक है। देयर का मतलब वो निकलता है वहां, एक जगह को शो अप करने के लिए। जैसे मैंने कहा वहां जाओ तो इंग्लिश में बोला जाएगा गो there. मैं वहां जा रहा हूं, I am going there. मैं वहां रह रहा हूं, I am living there. तो इस तरीके से ये जो देयर आपका यूज हो रहा है, it is it is being used as an adverb. ये एक एडवर्ब के तौर पर, एक एडवर्ब के बेसिस पर इसको हम यूज कर रहे हैं, राइट। तो ये एक एडवर्ब की तरह यहां पर काम कर रहा है। और भी आप सेंटेंसेस बोलना चाहे बोल सकते हैं। जैसे आपने कहा वहां देखो, लुक there, तो जैसे आपने किसी को दिखाया कोई चीज कि वहां देखो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे लुक there. तो ये जो देयर आपने यहां पर यूज किया है वो आपका क्या है, एडवर्ब है, जिसका मतलब निकल रहा है वहां। और यहां पर देयर का कोई मतलब ही नहीं निकल रहा है, राइट। थोड़ा सा माइंड करेंगे यहां पर आप लोग कि यहां पर जो प्रोनाउन के रूप में यूज हो रहा है तो यहां पर देयर का कोई मतलब निकल ही नहीं रहा। जब आप कहेंगे कक्षा में पचास स्टूडेंट है तो मुझे बताइए कहां पर देयर के लिए कोई सा वर्ड यूज हुआ, नहीं हुआ। So where there is no subject we use there there. जहां कोई सब्जेक्ट नहीं होता वहां हम there use करते हैं। इस सेंटेंस के अंदर भी मैंने देयर को यूज किया है, अगर आप ध्यान से सुने, where there is no subject वहां हम लोग there use करते हैं। There we use there, there we use there. यहां एक देयर का मतलब निकल रहा है वहां, वहां हम क्या यूज करते हैं, सब आपका there use करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग देयर को यूज करते हैं। चलिए I hope student समझ में आ रहा होगा कि देयर का प्रोनाउन में कोई मीनिंग नहीं निकलता है, लेकिन देयर का एडवर्ब में मतलब वहां निकलता है। अभी मैं आपको इंटरजेक्शन में कैसे यूज करते हैं वो बताता हूं। चलिए इसके अलावा और भी आप काफी सारे सेंटेंसेस बनाना चाहे बिल्कुल आप बना सकते हैं। अब मैं आपको लास्ट में जो यूज बता रहा हूं that is the use of interjection. As a interjection कैसे यूज होता है, let's see. तो सबसे पहले इंटरजेक्शन में देखिए क्या होता है कि आप इंटरजेक्शन को समझिए, इंटरजेक्शन क्या होते हैं। इंटरजेक्शंस आपके जो होते हैं इनमें किसी सेंटेंस को लाइक बोला जाता है। तो जब आप किसी से कहोगे हे there come here, तो जैसे आपने किसी से कहा हे there come here, अब ये जो सेंटेंस आपने कहा हे there come here, तो यहां पर ये जो देयर है it is being used as an interjection here, जहां पर आप सामने वाले व्यक्ति को देयर बोल रहे हैं क्योंकि आप उसको जानते नहीं है, आपको उसका नाम नहीं पता है, राइट। जैसे हम लोग बातचीत में भी अक्सर कभी कभी यूज करते हैं कि लाइक ओए ओए वर्ड यूज कर दिया हमने, तो ऐसे इंग्लिश में भी देयर जो है एज एन इंटरजेक्शन यूज होता है, जो कि एक शो अप करने के लिए होता है, सामने वाले को इंडिकेट करने के लिए होता है, oh there, oh there what happened, right. तो इस तरीके से आपने कोई चीज सामने घटी घटी होती हुई देखी तो अचानक आपके मुंह से या आप एक वर्ड निकला देयर, तो वहां पर ये आपका एज ए इंटरजेक्शन जो है यूज होता है, जो कि एक आश्चर्य को शो अप करता है। ये एक आप कह सकते हो कि लाइक आपने कोई चीज को देखा और उसके बाद जो आपको आश्चर्य हुआ उसके केस में आप देयर को यूज करते हैं। बहुत माइनर यूज है इसका। मेजर यूज आपको याद रखना है देयर का एज एन एडवर्ब और एज एन प्रोनाउन होता है, और स्टूडेंट्स इसमें काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हैं जो मैंने देखा है। तो देयर के आपको करीब बीस से तीस सेंटेंसेस इसमें बना लेना है प्रैक्टिस के तौर पर। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। जितने भी सेंटेंसेस आप बनाओगे, जैसे आपने कहा लाइक uh, आपने कहा कि इंडिया में आ, इंडिया में बहुत सारी नदियां हैं, तो आप इंग्लिश में कहेंगे there are many rivers in India, okay. तो इस तरीके से आप काफी सारे जो भी संख्या को बता रहे हो, जहां पर भी आप किसी चीज की संख्या को बता रहे हो, राइट, वहां पर आप बिल्कुल आंख बंद करके देयर का यूज कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बताने वाला हूं T H E I R और, और उस देयर और इस देयर के बीच में क्या डिफरेंस है, let's see. Now students अब मैं आपको क्लियर करने वाला हूं there and theirs. तो आप लोग यहां पर देखेंगे ये दो कॉलम हम लोग बना देते हैं, एक और लिखते हैं हम लोग देयर और दूसरी ओर लिखते हैं हम लोग दे। अब इससे बनने वाले जो हैं वो देख लीजिए पहले आप। इससे एक वर्ड तो देयर खुद होता है, T H E I R their, जिसका मतलब होता है उनका, उनकी, उनके। आपको बता दूं स्टूडेंट ये एक पॉजिटिव होता है, ये दे से बनता है, दे का पॉजेसिव, दे का ऑब्जेक्टिव केस होता है स्टूडेंट्स देम और पॉजेसिव होता है देयर, जिसका मतलब होता है उनका, उनकी, उनके। जैसे मैंने कहा यह उनका पेन है, तो इंग्लिश में कहा जाएगा this is their pen. यहां पर ये वाला there use करेंगे, आप ये वाला नहीं करेंगे। दूसरी बात, आप एक और यूज होता है theirs, इसका मतलब भी होता है उनका, उनकी, उनके। लेकिन ये जो होता है इन दोनों के बीच में अंतर है। इस देयर के बाद में नाउन आएगा और ये देयर अकेला आएगा। एग्जाम्पल देख लीजिए, मैंने कहा यह उनका पेन है तो इंग्लिश में कहा जाएगा this is their pen. लेकिन जब आप theirs को यूज करेंगे तो आपको इसको अकेले यूज करना होता है, इसके साथ नाउन नहीं लगता। ये इस तरीके से आता है, this is theirs. This is theirs का मतलब होता है ये उनका है। अब ये क्लियर नहीं है कि क्या किसका है, लेकिन this is theirs यह उनका है, and this is their pen मतलब यह उनका पेन है। ये दोनों सेंटेंस के बीच में डिफरेंस है। Point to be noted everyone, बिल्कुल नोट कर लेना, बहुत ज्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। दूसरी बड़ी बात हम अब डिस्कस करते हैं देयर के बारे में। तो देयर का यूजेस मैं ऑलरेडी सारे बता चुका हूं, एज ए एडवर्ब बता चुका हूं, एज ए नाउन बता चुका हूं, एज ए इंटरजेक्शन बता चुका हूं बहुत डिटेल में। अब आप इसको देखें कि ये क्या नई चीज है। कभी कभी आप लोगों को ऐसा लिखा होता है, देखा होगा आप लोगों ने, या फिर आप लोगों ने ऐसा भी लिखा देखा होगा। तो इनका मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? अगर देयर के बाद में ई ले, देयर्स, देयर्स का मतलब होता है there is, ठीक है। और there are अगर लिखा, they are, they are pronounce इसको करते हैं हम they are, और they are अगर लिखा है तो इसका मतलब there are भी होता है और there were भी होता है, राइट। अब आप देखेंगे लास्ट में जो आर ई है इसको हम लोगों ने यहां पर एपोस्ट्रोफ एस लगाकर इस तरीके से लिख दिया है, ओके। तो ये बन गया जो किसका मीनिंग दे रहा है, they are और there वर का। अब आप कहेंगे कि सर हम कैसे पहचानेंगे कि there are इसका मतलब निकल रहा है कि there were. जैसे मान लो एक सेंटेंस लिखा there twenty five students in the class, okay. तो आप इस सेंटेंस को केयरफुली अगर ध्यान से समझे तो यहां पर इसका मतलब there are भी निकल रहा है और वर भी निकल रहा है। लेकिन अगर इस सेंटेंस में मैं लिखूं कि there are twenty five students in the class yesterday, यहां मैंने एक वर्ड नया यूज कर दिया यस्टरडे, तो वर्ड यस्टरडे यूज होने से ये जो सेंटेंस है इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ क्या निकलेगा, there were. अब there are नहीं निकलेगा। तो इसके आसपास जो एडवर्ब ऑफ टाइम जो हम ऐड करते हैं, today, yesterday, last day, last week, next month, you know, इस तरीके की जो एडवर्ब ऑफ टाइम होती है, इससे हमें रिकग्नाइज करना होता है कि ये मीनिंग क्या दे रहा है। चलिए स्टूडेंट, उम्मीद करता हूं कि इस छोटे से वीडियो लेसन के माध्यम से आपका ये जो देयर है और ये देयर है ये बहुत अच्छे से मैं क्लियर कर पाया हूं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे पसंद करें और फटाफट फटाफट अपने फ्रेंड सर्कल में इसको सर्कुलेट कर दे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो का फायदा उठा सके। उम्मीद करता हूं डियर स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगे, लाइक करें, फ्रेंड सर्कल के साथ शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगा कुछ अच्छे कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए tata bye, have a good day.